किसी के पैरों में गिरकर कामयाबी पाने के बदले अपने पैरों पर चलकर कुछ बनने की ठान लो तो वो मिल ही जाता है। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ आज की क्लास में। वीडियो शुरू करने से पहले इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को Subscribe करें। शुरू करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था, which country successfully conduct the test flight of an indigenously developed guided multi launch rocket system named Fateh one. किस देश ने फतेह एक नामक स्वदेशी रूप से विकसित guided multi launch rocket system का परीक्षण उड़ान सफलतापूर्वक आयोजित किया? हमारे ऑप्शन है इजराइल, ईरान, पाकिस्तान, सऊदी अरब। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी पाकिस्तान। पाकिस्तान ने फतेह एक नामक स्वदेशी रूप से विकसित guided multi launch rocket system का परीक्षण उड़ान सफलतापूर्वक आयोजित किया, जिसकी अधिकतम सीमा 140 किलोमीटर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो है the government of India celebrates the Pravasi Pravasi Bharatiya Divas on which day annually. Bharat सरकार प्रवासी भारतीय दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाती है? तो हमारे ऑप्शन है सेवन जनवरी, एट जनवरी, टेन जनवरी, नाइन जनवरी। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी नाइन जनवरी। प्रवासी भारतीय दिवस गैर निवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को भारतीय गणतंत्र दिवस पर मनाया जाता है, ताकि गैर निवासी भारतीयों द्वारा राष्ट्र के कल्याण और विकास के लिए किए गए प्रयासों और योगदानों को चिन्हित किया जा सके। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो है what is the term of the M O U signed between I R E D A and N H P C to provide technical assistance for green energy projects. हरित ऊर्जा परियोजना के लिए तकनीकी सहायता प्रदान करने के लिए I R E D A और एन एच पी सी के बीच हस्ताक्षरित समझौता ज्ञापन की अवधि क्या है? तो हमारे ऑप्शन है three years, five years, seven years, ten years. तो इसका सही ऑप्शन है option B five years. Indian renewable energy development agency limited नई नई और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय एम एन आर ई के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत एन एच पी सी लिमिटेड ऊर्जा मंत्रालय के तहत पी एस यू के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। I R E D A अगले पाँच वर्षों के लिए अक्षय ऊर्जा परियोजनाओं को बनाने और हासिल करने के लिए एक कार्य योजना विकसित करने में एन एच पी सी की सहायता करेगा। चलिए देख लेते हैं अगले क्वेश्चन को, जो है Shaurya salary account is a new product launched by which bank for defence personnel? Shaurya वेतन खाता रक्षा कर्मियों के लिए किस Bank द्वारा शुरू किया गया एक नया उत्पाद है? हमारे ऑप्शन है Bandhan Bank, Canara Bank, HDFC Bank, Kotak Mahindra Bank. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए बंधन Bank. निजी ऋणदाता बंधन Bank ने सशस्त्र बलों और अर्धसैनिक सेवाओं के कर्मियों को बैंकिंग और वित्तीय सेवा प्रदान करने के लिए बंधन Bank शौर्य वेतन खाता शुरू किया है। चलिए देख लेते हैं अगले क्वेश्चन को, जो है the Pravasi Bharatiya Divas convention 2021 is which edition of programme. Pravasi Bharatiya Divas convention 2021 कार्यक्रम का कौन सा संस्करण है? तो हमारे ऑप्शन है नाइनटीन्थ, एटीन्थ, फिफ्टींथ, सिक्सटीन्थ। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी सिक्सटीन्थ। कोरोना महामारी के मद्देनज़र 9 जनवरी 2021 को सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन आभासी रूप में किया गया। सोलहवें P D P B D convention 2021 का विषय भारत में भारत के लिए योगदान है। चलिए देख लेते हैं अगले क्वेश्चन को, जो है Indian Oil Corporation in association with which bank has launched a co-branded contactless RuPay debit card? Indian Oil Corporation ने किस Bank के साथ मिलकर एक सह ब्रांडेड संपर्क रहित रुपे डेबिट कार्ड लॉन्च किया है? तो हमारे ऑप्शन है Bank of Baroda, ICICI Bank, State Bank of India, Axis Bank. तो इसका सही ऑप्शन है option C State Bank of India. Bharatiya State Bank और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने एक सह ब्रांडेड संपर्क रहित रुपे डेबिट कार्ड लॉन्च किया है। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जो है writer A Madhavan who passed away due to age related illness wrote in which language? लेखक ए माधवन जो उम्र से संबंधित बीमारी के कारण गुजर गए, किस भाषा में लिखते थे वो, मतलब लेखक थे? हमारे ऑप्शन है हिंदी, बंगाली, तमिल, मलयालम। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी तमिल। तमिल लेखक ए माधवन की उम्र से संबंधित बीमारियों के कारण निधन हो गया। वह सत्तासी वर्ष के थे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो है Which of the following has launched its latest pan-India investor awareness campaign पैशन को रोको मत, Nudging savers to become investors. निम्न में से किसने अपने नवीनतम पैन इंडिया निवेशक जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया? पैशन को रोको मत, निवेशक को लाभ पहुँचाने के लिए। तो हमारे ऑप्शन है Kotak Mahindra mutual fund, IDFC mutual fund, UTI mutual fund, SBI mutual fund. तो इसका सही ऑप्शन है option B, IDFC mutual fund. IDFC mutual fund ने अपने नवीनतम पैन इंडिया निवेशक जागरूकता अभियान पैशन को रोको मत की शुरुआत करने की घोषणा की, जिससे बचतकर्ता निवेशक बन गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ, जो है When will Union Budget 2021 be presented? केंद्रीय बजट 2021 कब पेश किया जाएगा? हमारे ऑप्शन है February first, March first, April first, March fifteenth. तो इसका जो भी ऑप्शन सही लग रहा है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया था, वेल डन, कीप डूइंग, ऐसे ही आंसर देते रहिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त वो जो घंटी दिख रही है उसे बजाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं हम नए वीडियो लाएँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उन्हें देख सकें। Thank you.